देखे हमारी खासकारिक्राप प्राइम शाकाथ ये सांद। नोश्कार प्राइम ट्वीविम आपका स्वाग्याद। देखे हमारी खासकारिक्राप प्राइम शाकारिक्राप प्राइम खत्म होने के बाद उसी स्थान पर कॉंग्रस कारेकर्ता पहुँचे और गंगा जल का छिड़काओ किया। वहीं प्रदेश सचिव यूबा कॉंग्रस महबूब आलम का कहना है कि जगा जगा पर किसानों पर अत्यच्वार किये जा रहे हैं और ये भाजपसरकार किसान विरोधी है। और ये गूंगी बहरी सरकार कुछ सुनने के लिए तयार नहीं है। आज हमारे मुख्यमंत्री उष्कर सिंग धामी ने मानुबास में किसान मेले का आयोजन किया है और कॉंग्रसियों का कहना है कि इस प्रोग्राम में आए भारती जंता पार्टी के लोगों के कदम वहाँ पड़े हैं और ये इस्थान अपवित्र हो गया है। उसको पवित्र करने के लिए हम लोग गंगा का शिरवाद लेके आये हैं और वहाँ पे शड़काओ करके उसका वाद हम सुद्वार की विधान सभाज जौलापूर के गाउ मानुबांस में एक दिवसे भव्य रभी किसान महुत्सफ का यूजन हुआ इस महुत्सब में मुख्य अतिती मुख्य मंतری पुशकर सिंग धामी के साथ सुबोध उनियाल कुशी मंतری स्वामी यते स्वारानंद क्याबिनेट मंतری स्थानी विधायक सहीत कई भाजपा विधायक और भाजपा के दिगजनेतास कार क्रम में पहँचे। पुलिस प्रशासन और जेला प्रशासन के अधिकारियों के साथ कारिक्रम में सुरक्षा विवस्थाओं को लेकर भारी पुलिस बलतेनात रही साथी किसान मेले में भाजपनेताओं ने आगामे विधान सभचुनाओं के टीकट आवंटन को देखते हुए अपने अपने समर् तको के साथ शक्ती प्रदर्शन किया अधिकार में राचिस्त अपना दिवस के अफसर पर हरिद्वार की विधान सभा ज्वालापुर्खे गाउं मानुबास में एक दिवसे भवे रभी किसान महोचसव लोकार पड़वे मुख्य अतिति के रूप में सीम धामी शामिल हुए किसान मेले में पहुचे मुख्य मंतरी पुशकर सिंग धामी का देवेंद्र प्रधान उनके समर्थकों ने हजारों की संग्य में पहुच कर भव्य स्वागत किया इसी कारिकरम में सीम पुशकर सिंग धामी ने करोडों की योजनाव का लोकार पड़ अशलान न्यास किया वई विधान सभाज वालापूर सीट पर टिकेट की दावेदारी कर रहे हैं देविंद्र प्रधान ने कारिकरताओं में ऐसे जोश भर दिया कि चारों और जैभाजपा तैभाजपा के नारे लगाए जब से उन्होंने कुर्सी सफ अमा लिया है तो कांगरेश की हालत क्या है इस परदेश के अंदर आप देखे रहे हैं कांगरेश का तो कोई नाम लेने वाला भी आदमी जो है इस परदेश में डंका नहीं बचाओं के पास तो कोई लीडर भी नहीं है घंटा करण धाम पहुचने पर प्रदेश की मुख्य मंत्री पुशकर सिंग धामी फूल मालाओं के साथ जोरदा स्वागत किया गया माता मंगलाओं और भोले महाराज का मंदिर समेती के पदाधिकारियों सहित उपस्थित जन समूँ और श्रद्धालियों ने ढोल दमाओं और फूल मालाओं के साथ जोरदार स्वागत किया इस मौके पर दूरदराद छेतर से हजारो हजार की संख्या में भगवान घंटा की कृपा और आश्रबाद लेने घंटा करण मंदिर धाम पहुचे थे लोग और इस मौके पर मुखे मंत्री पुशकर सिंग धामी ने माता मंगलाग एवं भोले महाराज ने घंटा कर धाम क लोकार पढ़कर पूजार नखें लकसर में रजिस्ट्रार कानून गो अपनी कुछ हमांगो को लेकर पिछले ग्यारा दिनों से हड़ताल पर है जिसके कारण प्रदेश भर के किसान परेशान है किसानों को खतावनी नहीं मिल रही है अधिवक्ताओं के काम नहीं हो रहे हैं और ना ही दाखिले खारिज हो रहे हैं इसको लेकर अधिवक्ताओं के साथ-साथ किसानों को भी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है वहीं लक्सर इसधियंग बैभव गुपता का कहना है कि प्रदेश भर में आर के हरताल चल रही है और उनके तरफ से काम वहिशकार किया जा रहा है इनकी कुछ मांगे हैं जिनका निर्णे उच स्तर से लिया जाना है प्रदेश तर पर ही आर के जो है सभी की हरताल चल रही है और कारे बैशकार किया वह है उनकी कुछ मांगे हैं जिसका जो निर्णे है वो उच स्तर से लिया जाना है तो इसमें हम वैकलपिक विवस्था बनाई जारी है लेकिन समस्या यह है क्योंकि जो खतोनी है वो डिजिटली साइन होती है तो इसमें आर्के के सिंग्नेचर से ही निकलती है तो इसलिए वो जब तक वो ट्रांसफर नहीं होते हैं तो तब तक किसी और को उसका प्रबार दिया जाना संबन नहीं हो रहा है तो इसके लिए उच्छा दिकारियों से प्रदेश के पूर्व मुख्य मतरी हरी शरावत ने लाल कुवा पहुचे जहां पहुचकर पूर्व सीम ने पूर्व अद्यक्ष और वरिष्ट कॉंग्रस नीता स्वर्गे ग्यान सिंग उसाई के परिवार से मुलाकात की और परिवार के साथ धांडस बंदाया साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि दुख की घड़ी में पूरी कॉंग्रस पार्टी उनके साथ खड़ी है वहीं पूर्व सीम भरी शुरावत ते पूर्व कैबिनेट मंत्री हरीशिय अंदर दुर्गापाल की आवास पर पहुँच कर उनका हाल चाल जाना और आगामी विधान सभचुनाओं में एक जुट्ता के साथ मिशन 2022 फतेह करने के टिप्स भी दिये प्राश फेंद के बारीशिय दे जीने वाले बैठती हैं और वह जल्दी अपनी विबारी से उबर जाएंगे और स्वस्थ हो करके फिर से समाजेकारियों और अपने घर विरस्ति के कामों में सक्षी हो जाएगे विकास नगर के रॉयल गार्डन में भाजपा का प्रबुद्ध जन सम्मेलन हुआ इस सम्मेलन में चुनाओ प्रभारी एवं केंद्रे क्याबिनिट मंत्री प्रहलाग जोशी पहुचे इस प्रबुद्ध जन सम्मेलन में विकास नगर विधायक मुन्ना सेंग चौहान और सहसपुर विधायक सहदेव सेंग पुंडीर सहित कई लोग शामिल हुए आज के प्रबुद्ध जन सम्मेलन में कारे करताओ को समबोधित करते हुए उत्राखण चुनाव प्रभारी प्रहलाद जोशी ने कहा कि उत्राखण में जितनी भी महत्वकांग्षी रेल परियोजना और वेदर रोड परियोजना पर जो कारे चल रहे हैं वो सब डबल इंजन की सरकार मोधी सरकार की देन है वन रैंक वन पोजीशन योजना भी मोधी जी की देर है और मुझे पूरा विश्वास है भारती जिनता पार्टी इधर उत्तराखण में फिर से जीत के आएगा और डबल इंजन लकसर में अवैद खनन और अवैद खनन परिवाहन में लकसर उप जिलादिकारी वेभग उपता ने एक्शन लिया है S.D.M. ने अवैद खनन की नौ ट्रैक्टर ट्रॉली को पकड़ कर सीज किया उप जिलादिकारी के द्वारा अवैद खनन और अवैद खनन परिवाहन के विरुद लगतार की ज़ा रही कारिवाई हुई है और साथी खनन माफियाओं में इसके बाद हड़कम ममज गया उप जिलादिकारी वैवगुपता का कहना है कि छेत्र में अवैद खनन पर लगाम लगाने के लिए एक टीम गठित की गई है जो समय समय पर लगतार कारिवाई कर रही है करते हुए नो ट्रेक्टर टाली जो है परड़ीगे लिए उनको सीज करने है उनके कारवाई कि जा रही है इसके लगावा वहाँ जो प्रिशन की बात हो दी है वहाँ पर भी टीम को भी ज़गा रहा है लगी वहाँ पर जाज करने पर इस तरह की कोई भी खरन सम्बंदी कर दिए पाई लगी तो सम्बंदी के विलूज निमन उसार और शेक्र हरिद्वार से नगर निगम के बाहर हाईवे के किनारे लगी सम्बंदी को फिर से हटाने के दौरान जम कर हंगामा हो गया नगर निगम प्रशासन और सबजी व्यापारियों के बीच जम कर बहस बाजी हुई सब्जी व्यापारियों नगर निगम पर बार बार चगह बदल कर उत्पीडन करने का आरोब लगाया गरीब डेड़ घंटे तक चली बहस के दौरान मौके पर व्यापारी नेता भी पहुँचे सभी ने नगर निगम की अचानक से कारवाई करने का विरोध किया विरोध बढ़ने पर नगर निगम ने पुलिस बुला ली काफी गहमा गहमी के बाद आखर में नगर निगम प्रशासन ने सब्जी व्यापारियों को चंद्रभागा नदी किनारे एक संस्था की जमीन पर दुकाने लगाने के अनुमती का पत्र जारी किया जिस्वा सब्जी व्यापारियों ने जाने से इंकार कर दिया फिल्हाल सभी सब्जी व्यापारी बिना अनुमती के ही जीवन जीवनी माई मार्ग के पास अपने पुराने स्थान पर दुकाने लगा कर बैट गए है सब्दी व्यापारियों की नीचे तावनी दी है कि अगर उन्हें अपने स्थानों से उजाडने की कोशिश की गई तो वो उग्र आंदोलन करने के लिए मजबूर होंगे अब यह कह रहे हैं कि एनेच का आदेश आया है कि नेच वाले यहां पर रोड का काम सुरू करना चाह रहे हैं आपको यहाँ से हटना है और आप चंदरभा का नदी में जाएं जो प्रज़त है वहां पर कोई रख्ष्षा नहीं ہے uh अब तो यहां पर भी वाद की सब्सक्राइब होinarर रही कि क्योंकि पहले भी एक बार इन्हों नों भीजा था तो उन्हों आपस आगे थे तो अब यह मानने को तैयार नि हमने इन से कहा कि आप हमें पुरी सुपधा देकर जाब सारी मुलभुथ जो सुपधाय होती है प्रकास की लायट की सोचा लेगी जब सुपधा कर देंगे और हम कीशी प्रकार की बाधित नहीं होती है कि अधरा निजनल हाईवे के चाड़ी करण हो रहा है टो विवाग है लगज निगम को पथ्रे लिखा है यहां पर बाहर काफी जन सेंक्या में लोग है इनको कही मुला और जेघे बेज़ा जाएं तो नगरयत वादे जो शिरी बरत मंदिर महाराज दिमादयन से सहीमति पत्र बना कि जब तक हड़ बेखरतों के लेख कहीं और जगे शिप्ण ने हो सकते हैं कि या निशनल हाइवे का काम होना है तब तक आप यह करें कि बरत मंदर की जगा है वहां पे चंद्रबागा के पास में जो कि मतलब ख यह दिशन निर्देश दिये हैं कि जो बाद जो फट लगा रहे हैं और सड़क जो है जोड़ी करण में बागा हो रही है रुड़की की सिविल नाइन कोटवाली में आज जो महिला कॉंग्रस कमिटी नेताओं के ओर से बॉलिवूड अभिनेतरी कंगना रनौत के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है बॉलिवुड अभिनेतरी कंगना रनौत के खिलाफ तहरीर दे कर मुकदमा दर्ज कराने के मांग की गई है कॉंग्रिस महिला नेताओं का आरोप है कि अभिनेतरी कंगना रनौत ने कहा कि भारत को जो आजादी 1947 में मिली थी वो भीक में मिली आजादी थी महिला नेताओं का आरोप है कि अभी नेतरी कंगना रनावर जी जो हमारे हिंदुस्तान की बहुत अच्छी अदाकारा है उन्होंने इतनी गलत भीयान बाजी किया हमारे महान पुरशों के लिए जिन लोगों का हम बहुत संवान करते इयं उन लोगों के लिए हमारी महिलाओं ने इतनी قुर्बानी दी और एक महिला होने के बहुदट अपनमासिक संतुलन वो खोचुकी है और वो कह रही ही कि देश जो हजाद हुआ है वो दो हजार चौदे में हुआ है वो तो दो हजार सिंटालिस में इनको भीक मिली थी तो मैं उनको कहना चाहती है कि अपनी इतनी चम्चागिरी ना करें और इतने अल्मोडा में भी विधान सभा चौनाओ की सरगर्मिया तेज़ हो चुकी है समेबी जेपी कॉंगरस के अलावा निर्दलिये दावेदार भी मैदान में पसीना बहाते दिख रहे हैं अल्मोडा विधान सभा में लंबे समय से सकरी है विने किरॉला ने अपने हजारों समर्थकों के साथ अल्मोडा के हैरिटेज सिटी बनाने के मांग करते हुए पदियात्रा निकाल कर शक्ति प्रिदर्शन किया जिसमें महिलाएं युवाओं समेत हजारों की संख्या में लोग मौजूद रही इस मौके पर मंच के संयोजग विने किरॉला ने कहा कि अल्मोडा शहर प्राचीन शहर होने के साथ ही अपनी तहजीव और सांस्कृतिक के लिए भी देश भर दुनिया में जाना जाता है सरकारों की उदासी इंता के कारण ये शहर अपनी पहचान खोता जा रहा है देखें आज से लगब एक डिल साल पहले उत्राकन सरकार ने पौड़ी को हेटे सिटी बनानी की घोशना करी उसके ततकाल बाद हमारे मंच ने परतिक्रिया देते हुए अल्मोला को हेटे सिटी बनानी की मांग करी कुमाओं को सांस्कितिक राजदानी अल्मोला है और अल्मोला का विकास तभी संभव है अल्मोला का जो खोया हुआ स्वाइमान है वो तभी जिन्दा हो सकता है पौना जीवित हो सकता है जब अल्मोला को हेटे सिटी बनाए जाए तो इसी संदर्म में आज ये पजात्रा निगल ली है, साथ दिन की पजात्रा है, जिसमें अलमुरा के प्रदेक बाद में हम लोग जाएंगे रिशिकेश के रायवल अथना चेतर के पास साहब नगर में ग्राम समाज की भूमी पर अवयद रूप से कबज़ अपकर प्लोटिंग की जा रही है, जिसके खिलाफ लगतार ग्राम प्रदान के साथ मिलकर ग्रामीडों ने धर्णा प्रदेक्शन भी किया, बावजूद इसक अभी तक तहसील प्रशासन मामले का संग्यान लेने को तयार नहीं है, ऐसे वे ग्राम प्रदान ने नायाब तहसीलदार को SDM के नाम एक ग्यापन सौपा है, जिसमें दो दिन के अंदर कारवाई नहीं होने पर तहसील में अंशिन की छेताम नी दी गई है, बताते कि साहब नगर के ग्राम प्रदान ड्रामीडों के साथ मिलकर SDM कार्याले पहुच गए, मौके पर तहसील प्रशासन के खिलाफ नारे बाजी कर ड्रामीडों ने प्रदर्शन किया करना चाहता हूं, जो ये मेरी ग्राम समाज की भूमिया, खसर नंबर आठ, इसमें मान्या न्याले आई कोट के द्वारा और जिल्ला इदिकारी महोदे के द्वारा परसासन ने इसमें 6 अक्टूबर 2020 को पंचाहत के हैंड़ोवर करी थी, जिसमें कभजे की पत्रावली बन की मिली भगत से, इसमें पून मेरी ग्राम समाज की भूमिया को जो तैसिल परसासन 2000, मैंने सबसे पहले लेटर दिया जून 2021 को, तो तब से तैसिल परसासन मुझे गुमरा करता चला आ रहा है। प्रायत उत्राखंड में सत्ता की विसात पर मोहरे चलने वाले बादशाहों के तक्त पलट हो सकते हैं। मुझे हाइकमन ने, मानिय सिमती सोनिय गंदी जी ने, श्री गाउल गंदी जी ने, फिरिंका गंदी जी ने, यहां आने वाले विदानसवा चनाबों के लिए गड़वाल, लोकसवाग सेत्र का परभारी बनाया गया है। और मुझे जो उनकी अमीदे हैं, उनकी अमीदे आप जानते ही हैं, यही है कि उत्राखंड में कॉंगर्स की सरकार सत्ता में आए और उन अमीदों पर हम पूरा उत्तरना है, पूरा उत्तरने की कोशिश करेंगे। और आने वाले चनाबों में हमारा जो टारगेट होगा मचली की आंख की तरह हमारी एक ही टारगेट है कि आने वाले चनाबों में। चमूली के GIC नारायन बगड के खेल प्रांगड में 14 SD NCC कैंडिडेट के लिए 5 दिनों का प्रसिक्षर शिवर का आयो जिन किया गया है। जला मुख्याले के बत और सेना के प्रसिक्षर हवलदार वीरेंदर सिंग, हवलदार दिनेश सिंग, हवलदार आनन्द सिंग के दिशा निर्देश में 5 दिनों तक NCC कैंडिडेट की सेना से संबंधित प्रसिक्षर दिये जोएंगे। जिससे NCC केंडिडेट्स को प्रमुकता से ड्रिल, फिल्ड, क्राफ्ट, वैपन, ट्रेनिंग और NCC के इतिहास से सम्मनित प्रसिक्षण भी शिविर के दौरान दिये जाएंगे प्रसिक्षण के अंतिम दिविस पर NCC केंडिडेट्स ने देश भक्ती पर्यावरण पर शानदार नाठक करेंगे और गड़वारी लोक सांस्कृती पर आधारित लोक गीतों अंधरत की लाजवाब प्रसुतिया भी दे कर खूब तालिया बठोरी इसके लिए सांस्कृतिक कारेक्रमों में भाग लेने वाले प्रतिभागियों को पुरुस्कृत भी किया गया सबसे पहले मैं सभी को जैहिन कहूंगी और मैं SW सीनियर कैड़ेट मॉनिका और मैं यही कहूंगी कि सभी जो आने वाली कर्ल्स हैं उनको भी NCC में आना चाहिए जिसमें आगे बढ़ने का मौका मिलता है हमने NCC के पास दिवस्चिया प्रस्क्षिक्षन में FC, BC, field craft, battle craft, cultural program, drill competition, बहुत सारी competition यहावदे होते हैं जिवेट competition भी हमारे NCC में होता है जिसमें की लड़कियों को आगे बढ़ने का मौका मिलता है प्रकाचन सपी जिले में हमारे बहुत-बहुत साहिता की और हमने drill commission में भावले हमको weapon training और बहुत बहुती आर्मी की schedule में रहने का आर्मी के चलना फिरना और सब चीज़ हमको एड़कूरेट हमारे NCC में हमको शिखाया धने बाद वन यूके बटालियन गोपिश्वर द्वारा 14 HD फ्लाटून G.I.C. नारण बगड़ में पांस दिवसीय केम्प का आईजन किया गया इस केम्प के दौरान हमारे NCC केड़ेटों ने drill, weapon, साथ ही lecturers आदी जो है परसीक्षड में परतिभा किया है और हमारे गोपिश्वर से आये हुए हमारे P.I.E. स्टाफ स्री दिरैन सिंग जी और स्री आनन सिंग जी ने कैड़ेट्स को विभिन प्रकार की गतिविदियों में परतिभाग कैसे किया जाता है बी सेटिफिकेट और ए सेटिफिकेट के लिए जो आवशक स्लेवस है उसका जो है पूर्टा कैड़ेट को जो है जानकारी दी गई बाजपुर में सकत कानून के बाद भी दहे जो लोगे जो आवशक जो है लोभियों के होसले बुलंद होते नजर आ रही है जिससे नव विवाहितों के मौत का आकड़ा बढ़ता जा रहा है आई दिन दहेज की खातिर युवतियों को मौत के गले लगाना पड़ रहा है और ऐसे ही एक मामला बाजपुर में प्रकाश में आया है जहां दहेज लोभियों के अत्याचार का शिकार होना पड़ा बाजपुर ने कोतवाली में तहर दे कर बताया कि उनकी बेहन का विवाह थोड़ी ही समय पहले हुआ था और बाद में ससुरालियों ने दहेज के लालच में विवाहिता को काफी ज़ादा परिशान किया वहीं विवाहिता की मौत पर परिजन मौके पर पहुँचे और जुम कर हंगामा किया सूचिना मिलने पर सीओ बंदना वर्मा कोतवाली रमेश तनवर और एसस आई राहुल राठी ने फोर्ट के साथ मौके पर पहुँच गए और कब शब को पोस्मॉटम के लिए भेज द या है कब से मिलेकर मैं कोतवाली पुलिस ने तहरीर क्याधार पर पती सहे था ससुर और देवर को उपर मुकदमा दर्ज कर लिया है विविविन धाराओं में केस दर्ज कर लिया गया है जोब इसमें दोश्य होंगे उनके खिलाब उचितकारवें की जाएगे अब हम अपनी कारवाई शरू करने है उत्राखन की खबरों में फिलहाल इतना ही तमाम खबरों के लिए बने रही है प्राइम टीवी के साथ है ज़ अपना टीवी झाल शर्भान झाल वाल इसमें तो झाल एक प्रावाई एंद्स झाल झाल